Read with Nasik sir YouTube channel में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैं samanya Gyan और करंट अफेयर का वीडियो लेकर आता हूं। हमारा वीडियो हर प्रकार के एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो एग्जाम यू पी एस सी हो, बी पी एस सी हो, एस एस सी हो या फिर रेलवेज का कोई एग्जाम हो। इस वीडियो में हम जो प्राचीन इतिहास के बारे में बात करेंगे, इससे पहले कि आगे बढ़ें आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम इतिहास पार्ट ग्यारह के बारे में बात करेंगे। इससे पहले जो है हम इतिहास के दस पार्ट का वीडियो बना चुके हैं। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, देख लीजिएगा, या फिर चैनल पर विजिट करके जो हमारा प्लेलिस्ट है इतिहास का उसमें से देख लीजिएगा, प्राचीन इतिहास का। चलिए, हमारा क्वेश्चन है, कथन दो दिया गया है इस क्वेश्चन में, इनमें से जो है आप लोगों को ए और आर सही है या फिर इसका स्पष्टीकरण आप लोगों को बताना है। एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। दक्षिण भारत के महापाषाण कालीन मृदभांडों के अंदर का रंग काला है तथा बाहर का रंग लाल है। एक कथन था, ये आर कथन है। इन रंगों के मृदभांडों पर अलग से पुताई हुई है। आप लोगों को बताना है कि इनमें कौन सा सही है। तो देख लीजिए, कथन ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। सभी समाधियों में सभी समाधियों में एक विशिष्ट प्रकार के मृदभांड काले और लाल प्राप्त होते हैं। ये चाक पर बनाए गए हैं तथा इनके ऊपर पॉलिश भी भीतरी है। इन्हें उल्टे मुंह आग पर पकाया जाता है। इनका भीतरी तथा मुंह के पास वाले भाग काला हो गया है, जबकि शेष ला, लाल प्रमुख बर्तन घड़े, मटके, कटोरी, थाली आदि हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है कथन ए, दक्षिण भारत महापुरुषीन कालीन युगीन लोग कृषि के प्रमुख व्यवसाय थे। एक बार फिर से देख लीजिए, दक्षिण भारत महापाषाण युगीन लोग जो है कृषि के प्रमुख व्यवसाय थे, जिन्होंने सरोवर सिंचाई का प्रचलन किया। कथन ए और कथन आर में फर्क देख लीजिए। इसका सही उत्तर है उत्तर है कथन ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। दक्षिण भारत में पाषाण युगीन के पश्चात दक्कन के पठार तथा प्रायद्वीपीय महापाषाण संस्कृति का उदय होता है। महापाषाण कालीन लोग साधारणतः पहाड़ की ढलानों पर रहते हैं। वे अपने आवास के लिए नैसर्गिक तालाब या जलाशय के निकट पर्वत या उपत्यका का उपयोग करते हैं। इन लोगों का आर्थिक जीवन का प्रमुख आधार कृषि है, जिसमें से सिंचाई के साधन के रूप में जलाशय का उपयोग करते हैं, जिसकी सहायता से ये धान की खेती करते हैं। यहाँ से कृषि उपयोगी औजार, फव्वारा, कुदाल, हाशिया प्राप्त हुए। विद्वानों के अनुसार ईसा के प्रथम सदी में सदी में इससे कुछ पहले ही लोग पहाड़ों को छोड़ नदी मुहानों एवं उपजाऊ भूमि का उपयोग कृषि के लिए करते थे। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय उपमहाद्वीप के मृदभांड संस्कृतियों के अनुक्रम का सही ढंग से प्रतिबिंबित करता है? तो आप लोग देख लीजिए ऑप्शन को। तो इसका सही उत्तर है गैरिक मृदभांड संस्कृति, उसके बाद जो है काले लाल मृदभांड संस्कृति, चैत्रिक धूसर मृदभांड संस्कृति, उत्तरी काले पॉलिश वाले मृदभांड संस्कृति। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, ताम्रनिधि भंडार संस्कृति यानी कॉपर होर्ड कल्चर निम्नलिखित मृदभांडों के प्रारूपों में से किससे संबंधित है? किससे संबंधित है वो आप लोगों को बताना है। निम्नलिखित निधि भंडार संस्कृति कॉपर होर्ड मृदभांड प्रारूपों में से किससे संबंधित है? तो इसका सही उत्तर है गेरवे चित्रित मृदभांड संस्कृति से संबंधित है। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। ताम्र पाषाण कालीन मृदभांड संस्कृति के अंतर्गत गेरवे चित्रित मृदभांड दो हज़ार से पंद्रह सौ ईसा पूर्व के मायापुर से लेकर साईपई तक लगभग दस स्थल इस संस्कृति के मेले हैं। अन्य महत्वपूर्ण स्थल बहादराबाद, हस्तिनापुर, आही क्षेत्र, अंतरजी खेरा, पुराना किला आदि इन्हीं नारंगी से लेकर लाल रंग तक के गेरुए रंग से रंगा गया है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, नीचे दिए गए शिल्पों में से कौन भारत का प्रागैतिहासिक काल की स्रोत सामग्री के रूप में उपयोगी है? तो आप लोगों को बताना है इन दिए गए कूटों में से जो है कौन सा कूट सही है। तो इसका सही उत्तर है जीवाश्म भी सही है, उसके बाद हाथी कालाहारी कुल्हाड़ियां, सॉरी हाथ की कुल्हाड़ियां, जीवाश्म हाथ की कुल्हाड़ियां, मृदभांड, अस्थि अवशेष, यानी इसमें से एक दो तीन चार सभी सही है। ये जो है तो इनका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए इनका व्याख्या देख लेते हैं, इनका थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं। व्याख्या है, इतिहास का विभाजन प्रागैतिहासिक, आदि ऐतिहासिक, ऐतिहासिक तीन तीन भागों में किया गया है। प्रागैतिहासिक से तात्पर्य उस काल से है जिसका कोई लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होता है। इस दृष्टि से पाषाण कालीन सभ्यता प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत आती है। इस काल का अध्ययन के लिए इतिहासकारों ने पुरातात्विक साक्ष्य का सहारा लिया, जिसमें से औजार के अंतर्गत हैंड एक्स मतलब हाथ की कुल्हाड़ी जो समुद्र के पास से पल्लवरम नामक स्थान से अठारह सौ तिरसठ में रॉबर्ट ब्रूस द्वारा सर्वप्रथम प्राप्त की गई। इसके अतिरिक्त अन्य जीवाश्म और अस्थि अवशेष भी पुरातात्विक साक्ष्यों के अंतर्गत प्राप्त हुए हैं, जो कई स्थानों से प्राप्त हुए हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन है, भारत के प्राचीनतम चूल्हे का पुरातात्विक अवशेष मिला है। कहाँ पे मिला है चूल्हे का अवशेष? मतलब ये चूल्हे जो, जो जलाने वाला होता है उसका कहाँ पे मिला है? तो इसका सही उत्तर है बीला सुरगाम से चूल्हे का अवशेष मिला है। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। भारत के प्राचीनतम चूल्हे का पुरातात्विक साक्ष्य आंध्र प्रदेश के कुनूल जिले में स्थित बीला सुरगाम से प्राप्त हुआ है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थल से मध्य पाषाण काल के पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? आप लोगों को बताना है कि कौन से स्थल से जो है मध्य पालान पाषाण काल से पशुपालन का प्रमाण मिले हैं। तो इसका सही उत्तर है बागोर से जो है पशुपालन के प्रमाण मिले हैं। कौन से? मध्य पाषाण काल के। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। बागोर राजस्थान में स्थित एक मध्य पाषाणिक स्थल है। भारत जिसका उत्खनन सबसे उन्नीस सौ इकहत्तर बारह ईस्वी मध्य पाषाणिक में बी एन मिश्र मिश्र स्थल ने किया। बागोर था। बागोर से पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य मिला है। फर्श बनाने के लिए पत्थरों का प्रयोग के साक्ष्य भी यहाँ मिले हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किस नवपाषाणिक स्थल को सर्वप्रथम सूचित किया गया है? कौन सा नवपाषाणिक स्थल को सर्वप्रथम सूचित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है लिंग सुगर को है सर्वप्रथम सूचित किया गया है। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। नवपाषाण कालीन स्थलों में से सबसे पहले गुफकराल को सूचित किया गया। गुफकराल जो कश्मीर राज्य में स्थित है, यहाँ अनेक गर्तावास यानी गड्ढाकार अनेक प्रकार के मृदभांड एवं प्रस्तर तथा हड्डी के अनेक औजार प्राप्त हुए हैं। बुर्ज होम जो कश्मीर जो कि कश्मीर में है, यहाँ से प्राप्त कब्रों में पालतू कुत्तों को मालिक के साथ दफनाया जाता था। लोक सेवा आयोग ने इसका उत्तर यानी उत्तर को डी माना है, लिंगसुर लिंग सगुर माना है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किस नवपाषाणिक स्थल को सर्वप्रथम सूचित किया गया? इस क्वेश्चन को शायद हमने बात कर लिया है, ये क्वेश्चन को रिपीट हो रहा है, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके दूसरा क्वेश्चन को ले लेते हैं। क्वेश्चन है, मानव के क्रमिक विकासवाद के सिद्धांत को पहली बार किसने वैज्ञानिक ढंग से प्रतिपादित किया था? आप लोगों को बताना है मानव के क्रमिक विकासवाद के सिद्धांत को पहली बार किसने प्रतिपादित किया था। तो इसका सही उत्तर है चार्ल्स डार्विन ने जो है प्रतिपादित किया था। तो ये ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। चार्ल्स डार्विन ने क्रम विकास यानी इवोल्यूशन के सिद्धांत को प्रतिपादित किया। उनके शोध आंशिक रूप से अठारह सौ इकतीस से अठारह सौ छत्तीस में एच एम एस बीगल पर उनके समुद्र यात्रा के संग्रहों पर आधारित है। इनमें से कई संग्रह इस संग्रहालय में अभी भी उपस्थित है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन है चार्ल्स डार्विन थे। आप लोगों को बताना है कि चार्ल्स डार्विन क्या थे। तो इसका सही उत्तर है चार्ल्स डार्विन जो है एक जीव विज्ञानी थे। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। डार्विन महान वैज्ञानिक थे। आज जो हम सजीव चीजें देखते हैं उनकी उत्पत्ति तथा विविधता को समझाने के लिए उनका विकास का सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ माध्यम बन चुका है। उनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध पुस्तक जीव जाति का उद्भव प्रजाति की उत्पत्ति सामान्य पाठकों पर केंद्रित है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है चार्ल्स डार्विन कहाँ के निवासी थे? आप लोगों को बताना है चार्ल्स डार्विन जो है कहाँ के निवासी थे। तो इसका सही उत्तर है चार्ल्स डार्विन जो है इंग्लैंड के निवासी थे। चार्ल्स डार्विन जो है इंग्लैंड के निवासी थे। व्याख्या देखते हैं। व्याख्या जो है चार्ल्स डार्विन का जन्म बारह फरवरी अठारह सौ नौ को इंग्लैंड में हुआ। उनका पूरा नाम चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन था। ये अपने माता पिता के पांचवी संतान थे। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है डार्विन का मानव संबंधी क्रमिक विकासवाद सिद्धांत ईसाई धर्म ग्रंथ बाइबल में प्रतिपादित किस मत या सिद्धांत का खंडन था? आप लोगों को बताना है कि चार्ल्स डार्विन का जो है मानव संबंधी क्रमिक विकासवाद सिद्धांत ईसाई धर्म का जो धर्म ग्रंथ है बाइबल में प्रतिपादित किस मत या सिद्धांत का खंडन किया है? तो इसका सही उत्तर है दैवीय उत्पत्ति मत का खंडन किया है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है the origin of species by means of natural selection के लेखक हैं। तो इसका सही उत्तर है चार्ल्स डार्विन he the origin of species by means of natural selection के लेखक हैं। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। डार्विन ने प्राकृतिक विवरण नेचुरल सिलेक्शन का जैव विकास सिद्धांत को प्रतिपादित किया। इन्होंने बीगल नामक जलपोत में रहकर अपना अनुसंधान कार्य का सर्वेक्षण किया। अपनी पुस्तक on the origin of species by means of natural selection में जैव विकास के को समझाया है। डार्विन ने एक अन्य पुस्तक the descent of of man नामक पुस्तक लिखा है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है चार्ल्स डार्विन की रचना the origin of species by means of natural selection कब प्रकाशित हुई? आप लोगों को अब प्रकाशित के बारे में बताना है। तो इसका सही उत्तर है अठारह सौ उनसठ में प्रकाशित हुई थी चार्ल्स डार्विन की रचना the origin of species by means of natural selection का जो है प्रकाशन अठारह सौ उनसठ में हुआ था। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। चार्ल्स डार्विन की रचना the origin of species by means of natural selection अठारह सौ उनसठ में प्रकाशित हुई। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन की तरफ और इस वीडियो क्लासेस का अंतिम क्वेश्चन की तरफ। अगर आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ये नया चैनल है। आप लोग जितना हो सके उतना सपोर्ट कीजिए।
क्वेश्चन है, the descent of man किसकी कृति है? The descent of man किसकी कृति है? तो अभी हम लोगों ने बात किया था the descent of man जो चार्ल्स डार्विन की कृति है। चलिए व्याख्या देख लेते हैं। डार्विन ने अपने प्राकृतिक विवरण नेचुरल सिलेक्शन का जैव विकास सिद्धांत प्रतिपादित किया। इन्होंने बीगल नामक जलपोत में रहकर अपना अनुसंधान कार्य सर्वेक्षण किया है। अपनी पुस्तक the origin of species by means of natural selection में जैव विकास को समझाया। डार्विन ने एक अन्य पुस्तक लिखी जिसका नाम है the descent of man भी लिखा गया है। चलिए हमारा आज का जो इतिहास प्राचीन इतिहास का जो है ग्यारहवां पार्ट यहीं तक था। हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि नया चैनल है, आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।